अगर आप भी सांस फूलने की बीमारी से परेशान हैं दोस्तों, तो आपके लिए आज मैं बेहतरीन सा नुस्खा लेकर आई हूँ। आप ये नुस्खा आजमा कर अपनी इस समस्या से छुटकारा पा सकते हो। कई बार क्या होता है, किसी किसी को ये समस्या asthma या दमा होने के कारण हो जाती है। किसी किसी को ये समस्या होती है तो थोड़ा सा भी चलना फिरना, सीढ़ियाँ चढ़ना बिल्कुल मुश्किल हो जाता है दोस्तों। तो अगर आपको भी इस तरीके से समस्या आ रही है तो आप ये नुस्खा आजमा सकते हो। बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है और बिल्कुल घर की चीज़ों से बना हुआ एकदम ही बढ़िया नुस्खा है दोस्तों। आप आसानी से इसका जो है इस्तेमाल करके अपनी सांस फूलने की जो समस्या है उससे छुटकारा पा सकते हो। इस नुस्खे के लिए जो हमने सामग्री ली है वो यहाँ पे आपके सामने है, आप देख रहे हैं। हमने लिया है एक तो काली मिर्च ली है जो सभी के घरों में आसानी से मिल जाती है, और दूसरी चीज़ हमारे पास है लौंग दोस्तों। दोनों ही चीज़ ऐसी है जो asthma के रोगियों के लिए भी अच्छी है, सांस फूलने के लिए भी अच्छी है और दमा के रोगियों के लिए भी अच्छी है। तो इन चीज़ों का इस्तेमाल करना है। तो यहाँ पे हमने काली मिर्ची का भी पाउडर बना लिया है और साथ में हमने लौंग का भी पाउडर बनाकर ले लिया है। पाउडर बनाकर फिर हमें इस्तेमाल करना है। आपको जो है इसका पाउडर घर में ही बनाकर तैयार करना है, तभी आपके लिए ये ज़्यादा फायदेमंद होगी। आप बाज़ार से ना लेकर आए, क्योंकि बाज़ार में कई बार बहुत ज़्यादा पुराना आपको मिल जाता है जिसका असर कम हो जाता है। तो आपको मैं सजेस्ट करूँगी आप इन्हें घर में बनाकर और फिर इस्तेमाल करना। अगली चीज़ जो हमने ली है वो है सौंठ पाउडर दोस्तों, यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। सिर्फ आपको दो पिंच के जितना ड्राई जिंजर पाउडर ले लेना है, यानी कि सौंठ का पाउडर ले लेना है। सारी चीज़ों की जो क्वांटिटी रहेगी ना वो आप यहाँ पे ध्यान से देखना, बहुत ज़्यादा मात्रा में ये चीज़ें नहीं लेनी होती है। और यहाँ पे मैं आपको सिर्फ ये एक दिन के लिए बनाना ही बता रही हूँ। अगर आप इसे कुछ दिन लगातार आजमाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा बनाकर जो है इस्तेमाल कर सकते हो। दो पिंच हमने लिया काली मिर्ची का पाउडर और साथ में हमने दो पिंच ले लिया है यहाँ पे लौंग का पाउडर। सारी चीज़ें अभी तक हमने ली हैं वो दो दो चुटकियां भरकर ले ली है। अब लेना है हमें सेंधा नमक दोस्तों। नमक हमें पिंक साल्ट, सेंधा नमक, इनका इस्तेमाल करना है, बाकी रेगुलर नमक हमें नहीं लेना है यहाँ पे। चाहे आपका सांस फूलता है, दमा के कारण फूलता है, asthma के कारण फूलता है, सभी में ये फायदा करेगा। तो ये चीज़ें आपको इस तरीके से लेनी है। आपको लेना है चार चुटकी सेंधा नमक, चार चुटकी। अगली चीज़ हमारे पास है यहाँ पे मिश्री दोस्तों, यानी कि सीटा मिश्री, खड़ी मिश्री का इस्तेमाल करना है। मेरे यहाँ तो इसको खड़ी मिश्री या फिर धागे वाली मिश्री भी बोलते हैं। आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख देना, जिससे कि सभी को इसके बारे में जानकारी हो जाए। चार चुटकी ही हमें यहाँ पे सीटा मिश्री ले लेनी है। चार चुटकी नमक, चार चुटकी सीटा मिश्री का पाउडर और बाकी चीज़ें जो हमने ली है वो दो दो चुटकी ली। इस तरीके से आपको ये बना लेना है। ये मिश्रण जो है ना टोटल आपका एक चम्मच के जितना ही तैयार होगा, बस इससे ज़्यादा नहीं। एक दिन के लिए ये नुस्खा आपका इतना ही होना चाहिए। अगर आप ज़्यादा दिन के लिए इकट्ठा बनाना चाहते हैं तो आप एक साथ जैसे मैंने क्वांटिटी बताई है उसके हिसाब से आप अपने इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं, या फिर आप रोज़ाना भी इसे ताज़ा बनाकर इसी तरीके से ले सकते हो। अब अगली चीज़ इसमें हमें डालनी है एक चम्मच शहद भरकर। दोस्तों ये सारी चीज़ें ऐसी हैं आपको सांस फूलने की समस्या में बहुत ज़्यादा राहत देंगी। सांस हमारा क्यों फूलता है? कई बार हमारी श्वास नलियों में सूजन आ जाती है, कई बार किसी किसी के फेफड़े कमज़ोर होते हैं, उसके कारण भी समस्याएं आ जाती हैं इस तरह की, तो ये सभी में फ़ायदा करता है। एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगी दोस्तों, अगर आपकी दवाइयाँ चल रही हैं तो आपको दवाइयाँ खाते रहना है, बंद नहीं करना है। और अगर आप दवाइयाँ नहीं ले रहे हैं, ये समस्या आपको काफ़ी टाइम से परेशान कर रही है, तो आपको डॉक्टर के यहाँ जाकर जांच ज़रूर करवा लेनी चाहिए किस कारण से आपको ये समस्या आ रही है। तो आप बिल्कुल भी ऐसे ना समझे कि हम ये नुस्खा आजमा रहे हैं तो दवाइयाँ बंद कर दे या फिर दवाइयाँ नहीं ले। नुस्खा भी आप आजमा सकते हो, इससे किसी भी तरह का साइड इफेक्ट नहीं होता है, लेकिन आपको जांच ज़रूर करवा लेनी चाहिए जिससे कि कारण का पता लग जाए आपको ये क्यों हो रही है। ये मिश्रण हमारा बनकर तैयार हो गया है। अब इस मिश्रण को आपको एक बार में ही नहीं लेना है, ये चीज़ यहाँ पे आप समझ लें। ये पूरे दिन के लिए हमने बनाकर तैयार किया है। अगर आप काम से बाहर जाते हैं तो आप इसे सुबह शाम दो बार ले लेना। अगर महिलाएं हैं, जैसे घर में रहती हैं महिलाएं बहुत सारी हाउस वाइफ हैं, तो उनको ये दिन में थोड़ा थोड़ा करके तीन चार बार लेना है। काम के कारण बाहर जाते हैं तो आप इसे आधा आधा करके दो बार ही ले लेना, लेकिन इसको जब भी आप लेंगे ना तो अच्छे से चाट चाट कर खाना। ऐसा नहीं कि दवाई की जैसे चम्मच भर के आपने ले लिया और खा लिया, नहीं, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा लेना है और उसे अच्छे से पेशेंस के साथ में चाट चाट कर खाना है। इस नुस्खे का इस्तेमाल कम से कम आप डेढ़ दो महीने लगातार करना, जिनको सांस फूलने की समस्या है और आपको इससे फायदे नजर आते हैं ना, तो आप आगे कुछ दिन और आजमा सकते हो। तो इस तरीके से डेढ़ महीने तो आपको लगातार करना ही है। इसके साथ साथ एक चीज़ और बता रही हूँ, जैसे asthma या दमा के रोगी होते हैं ना, तो उनको क्या करना है, छोटी सी कपूर लेनी है भीमसेनी और उसके अंदर उसका पाउडर बनाकर थोड़ा सा सरसों का तेल डाल लेना है। इनको हल्का सा सरसों का तेल जो है ना उसको पहले से ही गुनगुना करके ले लेना आप और फिर इस्तेमाल करना इसके अंदर। इससे आपको अपनी चेस्ट और कमर दोनों की मालिश करवा लेनी है हल्के से गुनगुने तेल के साथ में, तो आपको बहुत अच्छा महसूस होगा, हल्कापन महसूस होगा आपको।
अगला एक और नुस्खा बता रही हूँ दोस्तों, जैसे दमा के पेशेंट होते हैं उनके लिए ये नुस्खा बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। आपको रोजाना रात को सोने से पहले एक गिलास गुनगुना पानी लेना है। जैसे आपका खाना वाना हो जाएगा ना, उसके बाद में ये नुस्खा आजमाना है। गुनगुना पानी इतना होना चाहिए कि आप पिए तो आपको हल्का सा गर्म लगना चाहिए, बहुत ज़्यादा नॉर्मल या फिर ठंडा नहीं होना चाहिए, गुनगुना होना चाहिए, गर्म लगना चाहिए पीते समय आपको हल्का सा। एक गिलास भर के ले लेना है और इसके अंदर आपको एक चम्मच सरसों का तेल डालना है। तेल आपको ऐसे ही डाल लेना है नॉर्मल टेम्परेचर का। और तेल जो है ना सरसों का दोस्तों, अगर आप जैसे आपके सामने किसी दुकान पे निकाल कर देते हो, जिनको दमा के पेशेंट है ना उनको ये लाकर रख लेना चाहिए। सामने निकलवाया हुआ तेल बहुत ही बढ़िया होता है उनके लिए। तो आपको जो है ना इस तरीके से रोज़ाना कुछ दिन तक लगातार इसका इस्तेमाल करना चाहिए, उनके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। इससे सांस फूलने जैसी बीमारी है उसमें भी बहुत ज़्यादा राहत मिलती है। तो यहाँ पे हमने गुनगुने पानी में इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद में रात को सोने से पहले आप इसे पीकर सो जाएं। सांस फूलने की बीमारी में दमा या asthma के रोगियों के लिए ये बहुत ही बढ़िया होता है, आप आसानी से ले सकते हो। अगर किसी को इनमें से कोई भी चीज़ सूट नहीं करती है तो प्लीज़ आप बिल्कुल भी इस नुस्खे को ना आजमाएं। और जब भी आप इस नुस्खे को लेना शुरू करते हैं ना तो कम से कम डेढ़ महीने लगातार लेना, जिसके बाद में आपको इसके बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। और ये ऐसा नुस्खा है कि जब भी आपको ऐसी समस्या आती है तो आप इसे कुछ दिन आजमा सकती हो। अगर आपकी दवाइयाँ चल रही हैं, मैंने आपको बता दिया है, वो आपको बंद नहीं करनी है, वो आपको साथ-साथ खाते रहना है और ये भी आप आजमा सकते हो। ये था हमारा आज का नुस्खा। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।